हेलो स्टूडेंट, आज हम <clears throat> स्टडी करेंगे GIT एजेंट्स मतलब gastrointestinal agents में से यूनिट थर्ड जो है उसका पहला चैप्टर acidifiers. तो इससे पहले जो टॉपिक था उसमें मैंने GIT के इंट्रोडक्शन के बारे में आपको पूरा बता चुका हूं कि GIT क्या है और उसमें किस तरीके से हमने अलग-अलग कंपाउंड्स को क्लासिफाई किया है। किन कंपाउंड्स को? इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स को। अब हम इसमें सबसे पहले लेते हैं ऐसे एजेंट्स जो कि acidifiers के रूप में यूज होते हों। तो हम इस पूरे वीडियो में इसी के बारे में पढ़ेंगे, acidifiers क्या होते हैं, इनका क्लासिफिकेशन क्या है, ये किसके treatment में काम आते हैं और ऐसे कौन से कंपाउंड हमारे Syllabus में दिए हुए हैं जिनको हमें स्टडी करना है, तो उन कंपाउंड्स के बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कि हम acidifiers होते क्या हैं। Acidifiers वो एजेंट्स हैं जिनमें ये कैपेबिलिटी होती है कि वो acidity को इंक्रीज करें। क्या करें? इंक्रीज करें, है ना, ये ध्यान रखिएगा, बढ़ाने वाले। काय में बढ़ा रहे हैं? GIT में। और कैसे बढ़ा रहे हैं? टेम्पररी, मतलब परमानेंट नहीं होना चाहिए। परमानेंट हो जाएगा तो ये गलत हो जाएगा। तो टेम्पररीली वो क्या करें, GIT में acidity को क्या करें, इंप्रूव करें। ये कंडीशन हमको क्यों करनी पड़ी? Because of this condition, hypochlorhydria. ये एक तरह की हम बोल सकते हैं कि कंडीशन है, डिसीज कंडीशन है। इसमें ये होता है कि एसिड सिक्रेशन जो है वो इनएडिक्वेट होता है, stomach में, पेट के अंदर एसिड बनना कम हो जाता है, जिसके कारण एसिड कम होता है तो वहां पे जो एंजाइम्स है वो कम काम कर पाते हैं, खाना कम पच पाएगा। तो ऐसे में achlorhydria इस कंडीशन को या हम hypochlorhydria बोलते हैं। इस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए ही हम acidifiers का इस्तेमाल करते हैं। और acidifiers क्या होते हैं? ऐसे कंपाउंड्स जो कि acidity को temporarily इंक्रीज करते हों। जितनी ड्रग्स हम पढ़ते हैं उनमें से क्लासिफिकेशन के अनुसार कुछ ड्रग्स जो हैं वो मेटाबॉलिक एसिडोसिस इंक्रीज करने के लिए, मतलब कि एसिडिक पीएच बनाने के लिए blood के लिए यूज होती है, and where some of these are used to increase the gastric hydrochloric acid. तो कुछ ऐसी ड्रग्स हैं जो कंपाउंड्स हैं, इनमें ड्रग्स मतलब कंपाउंड्स है ना, केमिकल इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स जिनको हम एज ए ड्रग यूज कर रहे हैं। तो वो ऐसी कुछ ड्रग्स हैं जो कि मेटाबॉलिक एसिडोसिस कंडीशन इंप्रूव करती हैं, बढ़ाती हैं, और कुछ ऐसी हैं जो कि stomach में HCl के कंसंट्रेशन को बढ़ाती है। इसको हम पढ़ते हैं तो हमारे Syllabus में दो कंपाउंड्स क्लासिफाई हैं। पहला है Dilute Hydrochloric Acid और दूसरा है Ammonium Chloride. तो हम वन बाय वन इन दोनों कंपाउंड्स को भी देखेंगे, लेकिन इससे पहले हम देखते हैं इसका क्लासिफिकेशन, या हम बोले कि टाइप्स ऑफ acidifiers. दोनों में से हम कुछ भी बोले बात एक ही है, टाइप्स ऑफ acidifiers या Classification of acidifiers. तो पहला हम आ जाते हैं, there are the four types of acidifiers. चार तरह के acidifiers होते हैं। पहला क्या होगा? पहला होगा Gastric acidifies या acidifiers. तो ये Gastric acidifiers, तो गैस्ट्रिक मतलब हो गया stomach से रिलेटेड। तो these are the drugs which are used to restore temporary acidity of the stomach. The patient which are suffering from the achlorhydria और hypochlorhydria. हम ये बात पहले बता चुके हैं कि acidifiers जो हैं वो किस कंडीशन के लिए यूज होते हैं। तो ये जनरली Gastric acidifiers वो होते हैं जो कि stomach में acidity को इंक्रीज करते हैं, ठीक है, सिस्टमिक एसिडोसिस कॉज नहीं करते, उनको हम क्या बोलते हैं? Gastric acidifiers बोलते हैं। तो अब Gastric acidity को बढ़ाना, इसका मतलब ये हो गया कि वहां पे HCl के कंसंट्रेशन को बढ़ाना है। HCl के कंसंट्रेशन को बढ़ाने के लिए दो तरीके की चीजें हम यूज कर सकते हैं, तो हम वो भी वन बाय वन देखेंगे और इसमें हम कौन सा कंपाउंड आएगा क्लासिफिकेशन वो भी हम देखते हैं। चलिए, तो पहला ये हो गया, दूसरा अपन इसको पूरा कर लेते हैं। तो some of the patient suffering from the achlorhydria respond to the stimulation by the histamine. Histamine क्या चीज है? हिस्टामिन एक ऐसा केमिकल है हमारी पेरिटोरियल सेल्स जो कि हमारी stomach की होती है, उसमें एक ऐसा केमिकल है जो कि HCl के प्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। तो अगर हम इसको स्टिमुलेट कर देंगे तो HCl का स्टिमुलेशन हो जाएगा, फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे पेशेंट, इसको यूज किस पेशेंट्स में यूज करने में काम आता है? Those are suffering from chronic alcoholism, ज्यादा अल्कोहल इस्तेमाल करते हैं, tuberculosis, hyperthyroidism and elderly person जो कि हिस्टामिन फॉस्फेट के लिए रिस्पॉन्स कर सकते हैं। तो ऐसे पेशेंट के लिए हम achlorhydria कंडीशन को हिस्टामिन स्टिमुलेशन के थ्रू भी कर सकते हैं। अदर और क्या मेथड हो सकती है? Those patients are suffering from the carcinoma, carcinoma मतलब कैंसर ऑफ stomach, और क्रोनिक गैस्ट्राइटिस मतलब inflammation in gastric and gastrectomy, there occur a total achlorhydria. ऐसी कंडीशन में जब हमको achlorhydria को ट्रीट करना हो तो फिर हम यूज करते हैं Dilute HCl का। तो Dilute HCl जो है वो एक Gastric acidifier का मतलब एग्जाम्पल है, जो हमने अभी दो कंपाउंड पढ़े, Dilute HCl और Ammonium Chloride, उसमें से।
तो ये मोर सुटेबल एसिडिफाइंग एजेंट है। तो ये पहला हमारी कैटेगरी हो गई चार क्लासिक, चार टाइप में से पहली है गैस्ट्रिक acidifiers. ठीक है, तो हम इसको दो तरीके से ट्रीट कर सकते हैं गैस्ट्रिक acidifiers जो हम यूज करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीन तरह के और जो बचे हैं उनमें सब नेक्स्ट जो है वो है Urinary acidifiers. और ये हम बोल रहे हैं यूरिनरी मतलब यूरिन के पीएच को क्या करते हैं, एसिडिक कर देते हैं। ठीक है, तो ऐसे इनका यूज कहाँ होता है, urinary tract disorders में ट्रीटमेंट में होता है। Systemic acidifiers ऐसे ड्रग्स जो कि कैपेबल हो neutralising the alkaline body fluid. ठीक है, अगर बॉडी फ्लूइड जो है वो अल्कलाइन हो गया है तो उससे हमें क्या करना है, अल्कलाइन हो गया मतलब अल्कलोसिस कॉज हो गया, blood का पीएच क्या हो गया, अल्कलाइन हो गया, मोर देन 7.4 हो गया है, तो उसको हमको क्या करना है, कम करना है। तो उसको कम करने के लिए हमको क्या चाहिए, एसिडिफाइंग चाहिए जो उसकी acidity को थोड़ा सा कम कर दे। ठीक है, मतलब कि उसको ज्यादा एसिडिक बना सके। तो patient suffering from the alkalosis, systemic alkalosis में इस तरह के एसिडिक systemic acidifiers generally use किया जाता है। इसका भी एक बहुत अच्छा ऐसा एग्जांपल है और वो है हमारा Ammonium Chloride जो कि हमारे इसमें क्लासिफाइड है। या फिर हमको डायरेक्टली pharmaceutical aids preparation होती है जिसमें कि हमको एसिडिफाई करना पड़ता है, तो उसमें हम इन preparation जो pharmaceutical aids की preparation होती है उनमें भी हम इनका इस्तेमाल करते हैं acidifiers का, टू मेक it acidic. तो हमने ये देखे कि चार तरह के acidifiers या एसिडिफाइंग एजेंट्स होते हैं। अब हम वन बाय वन दोनों कंपाउंड्स को देखेंगे जो हमने हमारे Syllabus में क्लासिफाई। तो सबसे पहले हम देखते हैं Dilute Hydrochloric Acid को। Dilute hydrochloric acid, dilute hydrochloric acid का मतलब हो गया 10% weight by weight sol percentage weight by weight solution of HCl। ठीक है, तो weight 10% weight by weight solution of HCl, it means it is a dilute hydrochloric acid. Molecular weight 36.446। तो इसमें हम कैसे बनाते हैं इसको, कुछ इस तरीके से Hydrochloric Acid डालेंगे, प्यूरिफाइड वाटर में उसको डिसॉल्व करेंगे तो हमको Dilute Hydrochloric Acid मिलेगा। Hydrochloric acid is commonly also known as the spirit of the salt because it was first prepared by distilling the sea salt with the Sulphuric acid. तो इसको जो बनाने के लिए सबसे पहले मेथड यूज की गई थी जो कि नीचे लिखी हुई है ये मेथड। तो इसमें हम इसको क्या किए थे, सी सॉल्ट का Sulphuric Acid से ट्रीट किए थे, तो हमको क्या मिला था, Hydrochloric Acid मिला था। तो इसलिए हम इसे spirit of the salt भी, सॉल्ट से निकला है इसलिए। It is an aqueous solution of hydrogen chloride in water. तो ये एक्चुअली Hydrochloric Acid जो है वो सॉल्यूशन नहीं है, ये एक गैस है और इस गैस को बोलते हैं हाइड्रोजन क्लोराइड। जब इसको बनाना होता है तो इसे क्या करते हैं, हम इसको गैस को पानी के अंदर घोल देते हैं। पानी के अंदर घोलेंगे तो ये हाइड्रोजन क्लोराइड जो है Hydrochloric acid में कन्वर्ट होता जाएगा। और not, uh, is not having less than 35% weight by weight and not more than 38% of HCl। तो इसमें ये परसेंटेज इसका ध्यान रखना है। Preparation पे आ जाते हैं, how to prepare it. हम Hydrochloric acid को किस तरीके से प्रिपेयर किया जाता था। तो अभी हमने ऊपर एक बोली मेथड, वही इस यहाँ पे हम इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। It is manufactured by the action of the H2SO4 on sodium chloride. तो सोडियम क्लोराइड लेंगे और H2SO4 लेंगे और उसकी मेथड से ये बनेगा। The calculated quantity of the HCl, uh, NaCl and H2SO4 is heated. ठीक है, फर्नेस में हम उसे हीट करेंगे और HCl गैस जो बनेगी इस फॉर्म, इसमें जो HCl गैस बन रही है वो टॉवर्स में पास कराएँगे और, और ऊपर से उसमें क्या कराएँगे हम पानी को, मतलब इसके ऊपर से हम क्या करेंगे पानी को स्प्रे कराएँगे। तो डाइल्यूट हमको Hydrochloric acid जो है वो कलेक्टेड हो जाएगा at the bottom. It is again circulated, ये वापस से इस पानी को हम सर्कुलेट करते चलेंगे तो उसमें बार-बार गैस घुलती जाएगी और हमें लास्ट में कंसंट्रेटेड प्रोडक्ट मिल जाएगा। बार-बार हम उसमें गैस को घोलते चलेंगे, उसी पानी में गैस को बार-बार घोलते चलेंगे तो लास्टली हमको कंसंट्रेटेड Hydrochloric acid मिल जाएगा। This is the process, ये इसकी रिएक्शन है जो कि आप नीचे देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं हम। तो सोडियम बाइसल्फेट या NaHSO4 formed in this process. अब इस प्रोसेस में हम देखते हैं कि सोडियम बाइसल्फेट मतलब कि NaHSO4 जो है वो प्रिपेयर्ड हुआ है, is mixed with the some quantity of sodium chloride. इसको हम काहे से मिक्स कर ले रहे हैं, some quantity of sodium chloride and heated strongly in muffle furnace. और हम उसको बहुत मफल फर्नेस, बहुत ज्यादा टेम्परेचर पे करेंगे तो फिर हमको फिर से हाइड्रोजन क्लोराइड गैस फॉर्म हो जाएगी। इसको फिर से हम कलेक्ट कर लेंगे तो ये और मोर सेचुरेटेड हो जाएगा। क्या प्रॉपर्टीज हो सकती हैं? ये क्लियर colourless liquid है, pungent बहुत ऑर्डर रहती है क्योंकि इसको आप बॉटल ओपन करेंगे तो एकदम से काफी स्पेसिफिक, अ, आपको ऑर्डर आएगी और वो आती है क्लोराइड के कारण। ये मिसिबल विथ वाटर है, अल्कोहल में भी सॉल्युबल हो जाती है easily. It is strong acid and takes metal forming the hydro their hydrochlorides. अगर ये मेटल के साथ रिएक्ट करती है तो उनके करस्पॉन्डिंग हाइड्रोक्लोराइड्स कन्वर्जन में कर देती है और साथ के साथ हाइड्रोजन गैस को रिमूव भी करती है। Even in high dilution it is a strong highly acidic and turns the litmus paper, ठीक हो, टू द करस्पॉन्डिंग कलर। तो हम आगे आया, अब नेक्स्ट उसमें आ जाते हैं।
इसके आइडेंटिफिकेशन टेस्ट क्या है? After neutralization it gives the reaction which are characteristic to the chloride. ठीक है, तो हम इसको जब न्यूट्रलाइज कर लेंगे तो हमको क्लोराइड के जो नॉर्मल टेस्ट है वो हम इसमें लगा सकते हैं। When it is added the KMnO4 solution, chlorine gas is liberated, जिसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। Test for purity, it is tested for arsenic, heavy metal, sulphate, sulphite, free chlorine, bromine, bromide and iodide and other residue on ignition. These are the tests for purity, those are tested in the hydrochloric acid. Next जो हमारा कंपाउंड है उसे हम पढ़ते हैं। अब हमारा लास्ट कंपाउंड कौन सा बचा है इसमें? Ammonium Chloride. ये यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा। अब एक चीज, आप Ammonium Chloride जो है ये दो जगह हमारे Syllabus में दिया हुआ है, एक acidifiers में, दूसरा एक्सपेक्टोरेंट में। तो दोनों जगह आपको यही वाला पार्ट लिखना है सेम, है ना। तो यहां जो हम पढ़ रहे हैं, अब मैं एक्सपेक्टोरेंट जब हम पढ़ेंगे तो इसको फिर से हम क्लास एक्सप्लेन नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि हम यहाँ पे कर चुके हैं। तो सिमिलर कंपाउंड है, लेकिन यहाँ पे जो मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है वो किया है in the sense of acidifiers. तो हम आ जाते हैं इसके डिटेल आउट पे। तो मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या हो जाएगा? NH4Cl। मास कितना हो जाएगा इसका, मतलब molecular weight 53.449 grams. Other names क्या है इसके? साल्ट अमोनियक या अमोनियक म्यूरिक मुरिएट या सेल्मियक या एमक्लोर, ये इसके जो हैं सिनोनिम्स है। इसका जो सॉल्यूशन होता है Ammonium Chloride का वो स्लाइटली एसिडिक होता है, इसलिए हम इसे एसिडिफाइंग एजेंट के रूप में यूज करते हैं। और ये बहुत इजीली एब्जॉर्ब भी हो जाता है हमारे GIT से, इसलिए ये सिस्टमिक इफेक्ट भी देता है। तो हम देखेंगे इसकी पहले प्रॉपर्टीज देख लेते हैं हम कि इसकी प्रॉपर्टीज क्या-क्या हैं। तो प्रॉपर्टीज में इसका अपीयरेंस कैसा है, ये व्हाइट सॉलिड है और हाइग्रोस्कोपिक नेचर है, तो हम देख रहे हैं कि ये व्हाइट सॉलिड है, ठीक है, जिसे हम कलर में देख रहे हैं। और हाइग्रोस्कोपिक नेचर है, हाइग्रोस्कोपिक का मतलब ये कि ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। जैसे कि हम घर में देखते हैं नमक, नमक जो है अगर आप उसको बारिश के दिन में बाहर रखेंगे तो वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करके गीला हो जाएगा, हार्ड वो उसमें लम्प्स बन जाएंगे। तो इसे कंपाउंड्स को हम क्या बोलते हैं? Hygroscopic in nature. Order, इसका ऑर्डरलेस है, कूलिंग सेलाइन इसका टेस्ट आएगा और मेल्टिंग पॉइंट जो है वो काफी हाई है, 338 डिग्री सेल्सियस। ऑलमोस्ट इस टेम्परेचर पे जो कंपाउंड है वो डिकम्पोज हो जाता है। Soluble, freely soluble in water and glycerol, मतलब कि हाइड्रोफिलिक कंपाउंड्स में इजीली सॉल्युबल है, मतलब पोलर कंपाउंड्स में इजीली सॉल्युबल है। और स्पेरिंगली सॉल्युबल, जैसे जैसे पोलरिटी कम होती जाएगी सॉल्युबिलिटी इसकी कम होती जाएगी। अब मैंने यहाँ पे जो नीचे समझा रखा है वो ये कि इसका डाइल्यूट सॉल्यूशन जो हमने बोला था कि इसका सॉल्यूशन जो है वो एसिडिक है, वो कैसे होता है वो हम देखते हैं। तो freshly prepared around five percent, percent solution of this compound ammonium chloride का Neutral to the litmus but it become quickly acidic. आप नॉर्मली उसको देखेंगे, जैसे बनाएंगे और उसकी पीएच चेंज करेंगे तो न्यूट्रल आएगा, लेकिन थोड़ी देर बाद वो क्या हो जाएगा, एसिडिक हो जाएगा। और उसका जो पीएच आता है वो तकरीबन आता है 4.5 टू 6 के अराउंड। ये क्या होता है, बिकॉज ऑफ हाइड्रोलाइसिस। धीरे धीरे वो क्या होता है, एसिडिक कन्वर्जन में होता रहता है। क्या प्रोसेस होती है, रिएक्शन किस तरह की होती है, तो ये रिएक्शन ये नीचे लिखी हुई है, Ammonium Chloride जो है वाटर के साथ रिएक्ट करेगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड बढ़ाएगा, हाइड्रोनियम आयन बनाएगा और क्लोराइड आयन बनाएगा, या फिर ये H2O प्लस HCl भी हो सकता है, है ना। ठीक है, हमें H3O को प्लस Cl को हम H2O प्लस HCl भी लिख सकते हैं, लिखा जा सकता है। तो this is a salt of weak base. अब ये क्या है, एक वीक बेस है। And strong acid, strong acid क्या है, HCl जो यहाँ बनेगा, hydrochloric acid. When it dissolve in water it dissociate completely. जब हम इसको पानी में मिलाएंगे तो ये कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाएगा और क्या करेगा वो हम देख लेते हैं। जो अमोनियम आयन है, मतलब ये जो अमोनियम आयन है ये वाटर के हाइड्रोक्साइड आयन के साथ रिएक्ट करेगा और अनडिसोसिएटेड अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लेगा। तो यही यहाँ पे ये लिखा हुआ है। And this cause a slightly excess of, slightly excess of, ये OH आयन नहीं है, ये H ion, slightly H ion in the solution and lowering the pH of the solution. इसके कारण वो क्या हो जाएगा, जो सॉल्यूशन है वो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा एसिडिक हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि HCl का भी फॉर्मेशन हो रहा है, तो ये इसको क्या कर रहा है, लोअरिंग। अगर ये डिसोसिएट हो जाता तो वो उसको न्यूट्रलाइज कर देता, लेकिन ये अनडिसोसिएटेड फॉर्म में अमोनियम हाइड्रोक्साइड, इसके कारण जो है वो अपना एक्शन जो दे रहा है, कैसा दे रहा है, एसिडिक एनवायरनमेंट दे रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम इसके बारे में और डिटेल पढ़ते हैं। Preparation, preparation तीन तरह की preparation है जो हम देख लेते हैं, जो आपकी स्क्रीन पे अभी दिख रही है। सबसे पहले कि ammonium chloride is prepared by the Solvay process. Solvay process में हम carbon dioxide, ammonia, NaCl, water के साथ रिएक्ट करेंगे तो Ammonium Chloride बनेगा और सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मेशन होगा। दूसरी प्रोसेस में क्या कर रहे हैं कि ammonium chloride is prepared commercially. अब हम कमर्शियली इसको कैसे बनाते हैं, by combining the ammonia, ammonia को सिंपल अमोनिया को हम कैसे कंबाइन कर ले, हाइड्रोजन क्लोराइड गैस से कंबाइन, तो ये क्या बच जाएगा, Ammonium Chloride बन जाएगा। इसको हम प्यूरिफाइड करते हैं बाय द क्रिस्टलाइजेशन और बाय द सब्लिमेशन मेथड। इसमें और चीजों का भी हमको ध्यान रखना होता है। ठीक है, थर्ड प्रोसेस क्या है, prepared by heating the ammonium sulphate. तो यह लिखा है ammonium sulphate with sodium chloride. तो सोडियम क्लोराइड के साथ जब अमोनियम सल्फेट को हम क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगे, तो ये क्या बनाएगा, Ammonium Chloride. लेकिन Ammonium Chloride के साथ पहले क्या बन जाएगा, अमोनिया और HCl। तो ये वाली ऊपर वाली रिएक्शन हो जाती है। ठीक है, जिसे अमोनिया और HCl रिएक्ट करेंगे तो क्या बना लेंगे, Ammonium Chloride का फाइनली हमको प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो ये तीन मेजर प्रोसेस हैं for the preparation of ammonium chloride की। आगे बढ़ते हैं हम इसकी और डिटेल पढ़ते हैं।
रिएक्शंस, ठीक है, इसकी डिफरेंट रिएक्शंस देख लेते हैं। Ammonium Chloride जो है वो सबलाइम होगा अपॉन हीटिंग, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, सब जब सबलाइम होता है actually it is decomposed in ammonia and hydrochloride gas, मतलब ये सॉलिड है और डायरेक्ट काय में कन्वर्ट हो जा रहा है, गैसियस मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जा रहा है, इसलिए हम इसको बोलते हैं सबलाइम प्रोडक्ट, ठीक है। ये हमने प्रॉपर्टी में भी लिखा था। तो जब इसे हीट करेंगे तो ये सीधे सॉलिड से काय में कन्वर्ट हो जा रहा है, गैस में। Ammonium chloride react with the strong base, क्योंकि ठीक है, like the hydrogen sodium hydroxide and to release the ammonia gas. जब आप इसको सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करेंगे तो ये अमोनिया जो है वो रिलीज करेगा और NaCl और वाटर का फॉर्मेशन करेगा। Similarly ammonium chloride also react with the alkali metal carbonates, जैसे कि अल्कली मेटल कार्बोनेट्स कौन से सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, क्योंकि ये ग्रुप जो वन और टू होते हैं अल्कली और अल्कली मेटल्स, ठीक है, तो उसका कार्बोनेट मतलब sodium carbonate at the elevated temperature and giving the ammonia and alkali metal chloride. तो ये हमको क्या देगा, अमोनिया देगा और अल्कली मेटल क्लोराइड मतलब कि सोडियम क्लोराइड का फॉर्मेशन कर रहा है। तो ये ऑलमोस्ट कंपाउंड जो है वो लगभग ऊपर वाली रिएक्शन जैसे ही बन रहे हैं, बट डिफरेंट रिएक्शन है। वहां पे हाइड्रोक्साइड था या कार्बोनेट के साथ रिएक्शन। आगे बढ़ते हैं हम इसकी रिएक्शन के अलावा टेस्ट फॉर आइडेंटिटी क्या क्या है। It gives the reaction which are characteristic to the ammonium salt और क्लोराइड साल्ट। जब हम इसे टेस्ट करेंगे तो जो अमोनियम साल्ट के जो टेस्टेड हम टेस्ट हमको मिलेंगे वो आपको इस पर देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाता है वाटर में Ammonium Chloride, क्योंकि सॉल्ट है। और क्लोराइड के जो हमको टेस्ट देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमने क्लोराइड लिमिट टेस्ट में देखा, अगर आप उसमें AgNO3 डालेंगे तो व्हाइट प्रेसिपिटेशन आ जाएगा। टेस्ट फॉर प्यूरिटी, तो टेस्ट में हम काय काय के टेस्ट लगाएंगे, जैसे कि आर्सेनिक का, आयरन का, हैवी मेटल्स का, लॉस ऑन ड्राइंग का एंड सल्फेट ऐश का हम इसमें टेस्ट लगाते हैं। इसमें बेरियम का भी टेस्ट लगाया जाता है फॉर द प्यूरिटी। इसके लिए क्या करते हैं, Ammonium Chloride और वाटर लेंगे और उसमें वन एम एल एच डालेंगे। दो घंटे तक कोई भी टर्बिडिटी अगर प्रोड्यूस नहीं हो रही है, it means the barium is absent, क्योंकि अगर बेरियम होगा तो वो बेरियम सल्फेट का फॉर्मेशन कर लेगा। तो ये टेस्ट फॉर प्यूरिटी, इसके हम टेस्ट करते हैं कि ये कितना प्योर कंपाउंड है। अगर ये प्योर है तो बेरियम का टेस्ट नेगेटिव आएगा। आगे बढ़ते हैं, असे, ठीक है, असे जो है वो कैसे लगाया जाता है, इसमें दो तरीके से हम असे परफॉर्म कर सकते हैं, एसिड बेस्ड टाइट्रेशन के बेस्ड पे और प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन के बेस्ड पे। तो एसिड बेस्ड टाइट्रेशन में हम क्या करते हैं, एक ग्राम Ammonium Chloride लेंगे, उसे तकरीबन 20 एम एल वाटर में डिसॉल्व कर लेंगे और इस मिक्सचर को add a mixture of 5 M L of formaldehyde solution, ठीक है, and few drop phenolphthalein solution की इसमें ऐड करेंगे और टू मिनट के बाद इसको स्लोली टाइट्रेट करेंगे with the one molar sodium hydroxide. इसके लिए जो हम ये बताया गया कि इसका फैक्टर जो है वो है कि 1 M L 1 molar sodium hydroxide is equivalent to the 53.49 milligram of ammonium chloride. तो ये इसका फैक्टर है। इस तरीके से हम एसिड बेस टाइट्रेशन करके इसका क्वांटिटी को, इसका असे, इसकी प्यूरिटी को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। प्रेसिपिटेशन मेथड में हम कौन से मेथड यूज कर रहे हैं? वोलार्ड मेथड। वोलार्ड मेथड के लिए हम क्या करते हैं, Ammonium Chloride लेंगे, उसे 20 एम एल वाटर में डिसॉल्व कर लेंगे, ठीक है, और देन एसिडिफाई करेंगे किससे? नाइट्रिक एसिड से। और नाइट्रिक एसिड की क्वांटिटी कितनी लेंगे? तकरीबन 3 M L. The solution is shaken vigorously, इसको फिर शेक करेंगे by adding 50 M L of 1/10, मतलब 0.1 नॉर्मल सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन डालने के बाद उसे हम विगरसली शेक करेंगे बहुत जोर से, ठीक है, और इसमें फिर 5 एम एल नाइट्रोबेंजीन को डालेंगे। जो एक्सेस ऑफ AgNO3 इसमें हम रहेगा उसे हम टाइट्रेट करेंगे एन बाई टेन, मतलब कि 0.1 नॉर्मल अमोनियम थायोसाइनेट से by using ferric ammonium sulphate as a indicator. तो this is a Volhard method जिसके द्वारा हम Ammonium Chloride का असे या प्यूरिटी या आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं। इसके लिए जो फैक्टर है वो क्या होगा कि each M L 0.1 normal AgNO3 is equivalent to 0.005349 gram of ammonium chloride. तो ये जो आप ऐसे लिखें या ऐसे लिखें, बात एक ही है, ठीक है। तो उसमें वहां पे 53.49 मिलीग्राम लिखा हुआ है और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, fifty, zero zero point five three four nine gram of ammonium chloride. आगे बढ़ते हैं हम, uses, it is a more important part. Use क्या है इसके? इसके तीन बेसिक यूजेस है, चार हैं वैसे, आपको इस स्लाइड पे तीन ही दिख रहे हैं। तो पहला यूज क्या है, एज ए एक्सपेक्टोरेंट। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि ये सेम मिलर कंपाउंड आपके Syllabus में यूनिट 4 में एक्सपेक्टोरेंट में क्लासीफाई किया हुआ है, तो वहां पे भी आपको यही पढ़ना है सिमिलर, है ना। तो बाकी सब चीजें ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी, बस आपको वहां पे एक्सप्लेन करना है in the sense of expectorant. Uses भी आप सेम लिख सकते हैं, टेस्ट ऑफ प्यूरिटी भी सेम लिख सकते हैं, preparation भी सेम रहेगी, बाकी सब चीजें सेम रहेगी, बस आपको वहां पे एक्सप्लेन जो करना है वो उस सेंस में करना है कि एक्सपेक्टोरेंट कैसे है ये। तो ammonium chloride is used as a expectorant in the cough medicine. It expectorant action जो ये देता है, तो इसके लिए क्या करता है, ये इरिटेशन एक्शन देता है, काय में, हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। और इसके कारण क्या होता है कि वहां पे एक्सेस ऑफ फ्लूइड जो है बनने लग जाता है। तो जो फ्लूइड बनता है वो काफी लेस विस्कस होता है, मतलब गाढ़ा नहीं होता। जैसे कि कफ में क्या हो जाता है कि जो म्यूकस है वो काफी गाढ़ा हो जाता है, ठीक है, और इसमें क्या हो जाता है वो लिक्विड उसको लिक्विफाई करता है जो अंदर हमारे कफ जमा हुआ है, और उसे धीरे धीरे क्या करता है, बाहर निकालता है। तो इसलिए ये एज ए एक्सपेक्टोरेंट की तरह काम करता है। एक्सपेक्टोरेंट क्या होते हैं? ऐसे केमिकल एजेंट्स जो कि कफ को बाहर निकालने में, हमारे एक्सपेल आउट करने में मदद करते हैं। Systemic एसिडिफायर, तो जैसे मैंने आपको बताया था कि ये जो एसिडिफायर है ये किस तरह का एसिडिफायर है, Systemic एसिडिफायर है। It is rapidly absorb through the GIT और फिर लीवर में जाके ये यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है। जब ये यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है तो in the conversion of urea it liberate the certain ions in the blood stream, और वो जनरली कौन से होंगे, पॉजिटिव H प्लस आयन, ठीक है। और ये एक्स्ट्रा फ्लूइड को क्या कर देता है, मेटाबॉलिक एसिडोसिस कॉज कर देता है, जिसके कारण की पीएच जो है यूरिन का भी क्या हो जाता है, और कम हो जाता है, मतलब पीएच जो यूरिन है वो और ज्यादा एसिडिक हो जाएगी, ठीक है। तो मेटाबॉलिक एसिडोसिस के लिए हम आपने अपन ने पहले पढ़ा ही सही कि मेटाबॉलिक एसिडोसिस के लिए यूज किया जाता है। अगला इसका यूज है वो है एज ए डायूरेटिक। तो इसके ऊपर वाले एक्शन से इसका ये एक्शन मिल, मिलता जुलता है। Because of the utilization of ammonium cation in the conversion of urea, तो यहाँ पे भी यूरिया का फॉर्मेशन हुआ था। And in this process the H plus ion and Cl ion, Cl minus ion are formed. The H plus ion react with the bicarbonate. अब अब ये काम बात कर रहे हैं हम किडनी में, है ना। बाय अभी अगर ये H प्लस आयन उसमें चला जाता तो हमारे blood में, तो वो Systemic एसिडिफायर की तरह वर्क कर रहा है ना। अब ये आ गया किडनी में, तो वहां पे क्या कर रहा है, it react with the bicarbonate, और बाइकार्बोनेट के कारण वो कार्बोनिक एसिड बनाएगा। कार्बोनिक एसिड जो है वो CO2 और वाटर प्रोड्यूस करेगा। तो जो वाटर प्रोड्यूस होगा वो कहाँ जाएगा, यूरिन में जाएगा। तो वहां पे वो क्या करेगा, यूरिन का वॉल्यूम क्या कर देगा, बढ़ा देगा। यूरिन का वॉल्यूम को बढ़ा देगा तो एक्सक्रीशन डायूरेटिक एक्शन वो देगा। इसका यूज कहाँ पे कर सकते हैं हम, excretion, increasing the excretion in the lead poisoning और overdoses of basic drugs like the amphetamine. तो जब इस तरह का होता है तो हम इसका यूज एज ए डायूरेटिक के उसमें भी हम करते हैं। तो इसका एक्शन जो है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन वो कैसे देता है अपने डायूरेटिक, वो अपन ने यहाँ पे देख लिया। अगला यूज है एसिड बेस इक्विलिब्रियम करने में। तो अमाइनो एसिड प्रोड्यूस होता है डीएमिनेशन के द्वारा, और ये अमोनिया है जो कि एक्सक्रीटेड होता है। जब अमोनिया एक्सक्रीट होता है किडनी से तो वो रिप्रोसेस के थ्रू सोडियम को क्या करता है, रीएब्जॉर्ब कर लेता है। तो सोडियम रीएब्जॉर्ब हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, वॉल्यूम जो है वो हमारा बढ़ जाएगा। तो एसिड बेस बैलेंस में ये वहां पे इस तरीके से वर्क करता है। डोज कितना है, अगर इसका डोज हम ज्यादा रखेंगे तो ये एसिडिफायर की तरह काम करेगा, और अगर डोज कम रखेंगे तो एक्सपेक्टोरेंट की तरह काम करेगा। तो ये डोज डिपेंडेंट इसके एक्शन है। स्टोरेज क्या है, store in high closed container. तो ये ओवरऑल हमने एक्सप्लेनेशन देख लिया इसका Ammonium Chloride का, कि Ammonium Chloride जो है वो क्या है, उसके यूज क्या क्या है, ठीक है, उसका असे हम किस तरीके से कर सकते हैं। तो ये ऑलमोस्ट चीजें जो हैं हम एक्सपोर्टर पढ़ेंगे तब भी वही की वही रहेगी। ये एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड है जो कि एग्जाम में पूछा भी जाता है, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ, और वो कौन सा है, एंटासिड। तब तक के लिए थैंक यू, ठीक है। पसंद आए तो या कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, उसका जवाब मैं आपको जरूर दूंगा। Thank you.